Hello friends, welcome to my channel Monica's fruitful care. कैसे हैं आप? I hope आप सब ठीक होंगे और अपना और अपनी फैमिली का पूरा पूरा ध्यान रख रहे होंगे। तो मस्त रहिए, स्वस्थ रहिए और व्यस्त रहिए, क्योंकि ये आपके लिए, आपकी मेंटल हेल्थ के लिए और फिजिकल हेल्थ दोनों के लिए बहुत ज़रूरी है। तो आज एक ऐसी ही छोटी सी हेल्थ की बात करेंगे जो कि जब लोग सुबह उठते हैं तो उनको ऐसे लगता है कि जैसे उनको बहुत सारी हनी बीज मीन्स मधुमक्खियाँ काट गई होती हैं। तो कई बार water retention का इतना लिटरली उनको प्रॉब्लम रहता है। तो निराश मत होइए, बहुत सारी चीज़ें हैं जिससे कि आप ये चीज़ें जो हैं कम कर सकते हैं। तो सबसे पहले अगर हम बात करते हैं आपकी डाइट के अंदर, जो कि आप गलती कर जाते हैं, नमक, सॉल्ट, सॉल्ट इंटेक को कम कीजिए। अब ये सॉल्ट इंटेक कम कैसे हो सकता है? पहले तो आप सब्ज़ी के अंदर कम डालिए, ऊपर से जो आप ज़्यादा डाल के खाते हैं उसको कम कीजिए। इससे भी बहुत सारी प्रॉब्लम जो है आपकी ख़त्म हो जाती हैं। अचार बहुत थोड़ा सा लीजिए, क्योंकि अचार खाना बहुत ही ज़रूरी है आपके गट हेल्थ के लिए, क्योंकि इससे आपकी बॉडी के अंदर विटामिन बी का जो है एब्जॉर्प्शन बढ़ता है। तो ये आपके लिए बहुत अच्छा है, क्योंकि फर्मेंटेड होता है, लेकिन घर का अचार, बाहर का नहीं। तो ये ज़रूर लीजिए, लेकिन थोड़ा सा लीजिए। तो नमक ज़रूर कम कीजिए, लेकिन हेल्दी वे में। पानी खूब सारा पीजिए, खूब सारा पानी पिएंगे तो उससे क्या होगा, आप जल्दी फ्रेश होने जाएंगे। आपकी बॉडी के अंदर जितना भी एक्स्ट्रा सॉल्ट होगा, जितने टॉक्सिक होंगे, वो सब के सब ख़त्म हो जाएंगे, सब के सब आपकी बॉडी से बाहर आ जाएंगे। तो पहला नमक कम कीजिए, दूसरा पानी बहुत सारा पीजिए, तीसरा आपको पोटाशियम रिच डाइट लेनी है। तो जिस भी वेजिटेबल्स में, फ्रूट्स में, जिस भी खाने के अंदर पोटाशियम ज़्यादा हो तो प्लीज़ उसको ज़रूर लीजिए अपनी। तो पोटाशियम रिच डाइट आपको ज़रूर लेनी है, ये आपके लिए बहुत ही बढ़िया है। सेकंड, आपको मैग्नीशियम रिच डाइट लेनी है। मैग्नीशियम आपकी बॉडी के लिए बहुत ही अच्छा है, मैग्नीशियम आपके ब्रेन के लिए भी बहुत अच्छा है, तो मैग्नीशियम आपको ज़रूर लेना है। तो कोशिश कीजिए सुबह उठ के सबसे पहला फ्रूट लीजिए, पानी पीने के बाद। पानी भी आपको कौन सा लेना है वो भी मैं बाद में बताऊंगी, लेकिन पहले पोटाशियम से भरा हुआ और मैग्नीशियम से भरा हुआ कौन सा ऐसा फ्रूट है जो आप सुबह ले सकते हैं और इस प्रॉब्लम को ख़त्म कर सकते हैं। वैसे भी दिन की शुरुआत अगर फ्रूट से की जाए तो इससे अच्छी चीज़ कोई नहीं है। तो आप एक बनाना यानी कि एक केला आप सुबह पानी पीने के बाद ले सकते हैं, ये आपके लिए बहुत ही अच्छा है। तो बनाना खाने से पहले जो आपको लेना है वो भी मैं आपको बताऊंगी, लेकिन आगे आपको और क्या लेना है, विटामिन बी सिक्स आपकी डाइट में ज़रूर होना चाहिए और आपको हेल्दी डाइट लेनी है। आपको थोड़ा फिजिकल एक्टिविटी ज़्यादा करनी चाहिए। अब बात करेंगे कि ऐसा कौन सा ड्रिंक है जो कि सुबह उठते हम बनाना खाने से पहले ले सकते हैं। तो ये ड्रिंक है, आप एक गिलास पानी लीजिए, उसके अंदर थोड़ा सा हाफ इंच के करीब जिंजर अदरक वो डाल दीजिए, चाहे कूट के डालिए चाहे उसको ग्रेट करके डाल दीजिए और इसको बॉईल करने के लिए रख दीजिए। तो जब आपको लगे कि पानी कम हो चुका है, फाइव टू टेन मिनट्स आपके पानी को बिल्कुल लो फ्लेम पे हो चुके हैं और वो हाफ से थोड़ा भी ज़्यादा है, तो बस आप फ्लेम को बंद कर दीजिए। अब इसको वार्म कर लीजिए और वार्म करने के बाद जब ये आपको लगे पीने के लायक हो गया है, गुनगुना, हल्का गुनगुना, इसमें नींबू डाल दीजिए। तो पाँच से छः बूंदें ही आपको इसके अंदर नींबू डालनी है, नींबू के रस की डालनी है और आपको इसको पीना है। नींबू और अदरक जब दोनों मिलते हैं आपके डाइजेशन के लिए ये बहुत ही बढ़िया है। और वो जो अदरक है जो मैंने आपसे डलवाई है, ये अदरक जो है वो आपके फैट कटर का काम भी करती है और water retention की प्रॉब्लम को भी ख़त्म करती है। तो ये बहुत ही बढ़िया है। आप इसके अंदर चाहें तो हाफ स्पून सौंफ भी ऐड कर सकते हैं जब आप इसको बॉईल करते हैं, जो हरी वाली सौंफ आती है जिसमें फ्रेगरेंस नहीं होती। तो ये ड्रिंक आपको दिन में खाली पेट भी लेना है और फिर आप इसको इवनिंग में भी ले सकते हैं, जैसे आप मिड मील में ले सकते हैं, आप फाइव, फोर टू फाइव के बीच में कभी भी ले सकते हैं। तो ये आपके लिए बहुत अच्छा है। आपको इसके साथ कोल्ड पैक को यूज़ करना चाहिए। जैसे कोल्ड पैक हमारे घरों में इस तरह के होते हैं या आपके पास नहीं है तो आप आइस के साथ भी अपने फेस को जो है कोल्ड पैक की जो फैसिलिटी है वो दे सकते हैं। तो कपड़े में आइस को बांध लीजिए और उसको इस तरह से पूरे फेस पे घुमा दीजिए। ये आपके लिए स्किन के लिए भी अच्छा है और water retention के लिए भी बहुत अच्छा है। तो ये इस तरह का पैक जो होता है इस तरह से आप इसको फेस पे रख लीजिए, इतना बढ़िया लगता है ये, क्योंकि वैसे भी गर्मी इतनी ज़्यादा है और जब आप सुबह उठते हैं तो ये स्पेशली ये पोर्शन जो होता है यहाँ पे हमारे चीक्स के पास जो होता है यहाँ ये प्रॉब्लम ज़्यादा होती है या फिर आइज़ के पास। तो ये सब चीज़ें जो हैं आप इस तरह से इसको यूज़ कर सकते हैं और अपने water retention की प्रॉब्लम को ख़त्म कर सकते हैं। इसके अलावा आप सुबह उठ के अपने हाथ को यूज़ कीजिए अपने फेस को टैपिंग करने के लिए। तो आपको स्लैप करना है, तो इस तरह से अपने हाथों को लीजिए और इस तरह से फेस पे कीजिए। आपको बिल्कुल हल्के हाथ से करना है।
जैसे आप उसको जगा रहे होते हैं, तो बस यही आपको करना है। ये आपको यहाँ पे भी करना है जहाँ हमारा लिम्फ नोड होता है। तो इससे जितना भी आपका एक्स्ट्रा water retention जो होता है, जो भी पफीनेस का प्रॉब्लम होता है, तो यहाँ पे आपको करने से ये ड्रेनेज हो जाता है और टॉक्सिक जितने आपकी इम्प्योरिटीज़ होती हैं फेस के अंदर वो भी सब निकल जाती हैं। तो इसको आप पाँच मिनट तो कम से कम कीजिए, दिन में आप इसको दो बार भी कर सकते हैं, ये बहुत ही अच्छा है। तो ये ज़रूर कीजिए। डाइट का पूरा ध्यान रखिए, बहुत छोटी सी चीज़ है जो आप कर सकते हैं। सेकंड एक्सरसाइज वो भी बहुत इजी है। तो उसके लिए आपको पिंचिंग करनी है। तो आपको अपने फेस को, स्पेशली चीक्स को, जहाँ पे आपको ज़्यादा लगता है, तो यहाँ से आपको इस तरह से, ये देखिए, आप जैसे चीक्स को उठा रहे होते हैं और ऊपर की तरफ जाते जाइए इसको इस तरह से, इधर से भी, ये देखिए इस तरह से है ये, हम्म, ऐसे। तो बस आपको इस तरह से ही करना है इसको। तो ये कीजिए। तो ये आपको यहाँ पे भी करना है, अपने नेक पे भी। तो पिंचिंग बहुत अच्छी है, यहाँ पे बहुत छोटे-छोटे हाथ से कीजिए, ये बहुत ही अच्छी है आपके लिए। आईज़ के पास लोगों की बहुत ज़्यादा होती है तो वहाँ पे कोल्ड पैक लगाइए और आप खीरे के टुकड़ों को भी रख सकते हैं। अगर उससे भी आपको रिलीफ नहीं मिलता या आपके पास इतना टाइम नहीं है तो आप अपनी तीन फिंगर्स को इस तरह से आंखों के पास रखिए और ये जो आपकी बोन्स होती हैं, जो सॉकेट, हमारा आई सॉकेट होता है, वो जो उसकी बोन होती है, वहाँ पे आपको इसको प्रेस करना है इस तरह से ऊपर की तरफ। इस तरह से आप इसको ऊपर की तरफ प्रेस करेंगे। इसको टेन टाइम आप ऊपर की तरफ इसको पुश कीजिए। पुश करने के बाद जब आपको लगे टेन हो चुके हैं, आपको ये स्ट्रेच करते हुए यहाँ लेके आना है और सीधा अपने लिम्फ नोड पे आ जाना है। तो यहाँ से हम जैसे आते जाएंगे तो आपको ये इस तरह से नीचे की तरफ आ जाना है। फिर से देखिए, ऐसे किया और देन आपको बाहर की तरफ आ जाना है। यहाँ होल्ड करना है कुछ सेकंड्स के लिए, नीचे प्रेस करते हुए यहाँ पे नीचे आ जाना है। यहाँ पे आपको आके इसको हल्का हल्का इस तरह से, इस तरह से करना है। तो ये आपकी जितना भी water retention का प्रॉब्लम होगा बिल्कुल ख़त्म कर देगा। बहुत ही बढ़िया है ये एक्सरसाइज आपके लिए, कीजिए। और जिनकी पफीनेस होती है यहाँ नीचे, तो उनके लिए आप दो फिंगर्स रखिए, यहाँ पे इसको इस तरह से रखिए, हल्का सा प्रेस कीजिए और बाहर कॉर्नर्स की तरफ आते जाइए।
फिर से यहाँ पे आइए, आपको बिल्कुल हल्के हाथ से ही करना है, यहाँ पे ज़्यादा प्रेशर नहीं देना, बहुत ही डेलिकेट एरिया होता है, तो हल्के हाथ से बस इसको प्रेस करते जाइए और इस तरह से आप ऊपर की तरफ आते जाइए। तो जो भी मैंने आपको टैपिंग बताई, पिंचिंग बताई और ये जो आइज़ की बताई है, क्योंकि इन्हीं एरियाज़ के अराउंड हमारी जो होती है ये water retention का प्रॉब्लम रहता है, तो आप इसको करेंगे तो ये प्रॉब्लम आपका ख़त्म हो जाएगा। अदरक के पानी को जितना आप इस्तेमाल कर सकते हैं कीजिए, ये आपको नुकसान नहीं करेगा। लेकिन जिनकी प्रकृति, यहाँ पे हम थोड़ा सा आयुर्वेद के बारे में बात करेंगे, जिनकी प्रकृति जो है वो बहुत ही पित्त प्रकृति के हैं, जिनका शरीर पहले से, जिनके शरीर में बहुत गर्मी होती है, तो वो अदरक के साथ नींबू ज़रूर डालिएगा। और आप इसको दिन में सिर्फ दो बार, इससे ज़्यादा नहीं, और अदरक को भी थोड़ा कम लीजिए। मौसम चेंज होता जाएगा तब आप इसको बढ़ा सकते हैं, लेकिन अभी क्योंकि गर्मी है तो अभी जो है इसको थोड़ा कम लीजिए। बाकी लोग जिनको कफ है उनके लिए ये बहुत ही अच्छा है, जिनकी कफ से मतलब जिनकी बॉडी में कफ प्रकृति ज़्यादा रहती है तो उनके लिए बहुत अच्छा है। वात वालों के लिए बहुत अच्छा है। अब ये वात और कफ क्या है? वात वो हैं जिनको गैस्ट्रिक प्रॉब्लम ज़्यादा रहती है, जॉइंट्स में पेन होना वात की निशानी है, बर्प्स आना, तो ये सब वात की निशानी है। तो ऐसे लोगों के लिए जो अदरक है बहुत अच्छी है। तो कफ और जो वात वाले हैं वो ले सकते हैं, पित्त वाले थोड़ा सा सोच के लीजिए, या फिर जब भी आप कोई गर्म चीज़ लेते हैं तो नींबू पानी साथ के साथ बीच में, जैसे आपने दो बार इसको लिया, बीच में एक दो बार आप नींबू पानी बना के पी लीजिए, तो ये आपकी बैलेंस कर देगा, उस गर्मी को जो है कट कर देगा। तो बस इतना कीजिए और इस प्रॉब्लम से निजात पाइए। I hope आपको ये पसंद आई होगी। छोटी छोटी सी चीज़ें हैं, आप कीजिए। और हाँ, ग्रीन वाली सौंफ जो आती है उसको ज़रूर खाइए। ग्रीन वाली सौंफ आप हर खाने के बाद उसको जो है आप उसको च्यू कीजिए, इससे आपका डाइजेशन इम्प्रूव होगा, water retention का प्रॉब्लम ख़त्म होगा और आपका डाइजेशन हैप्पी हैप्पी रहेगा। तो बस ये कीजिए और इस प्रॉब्लम को ख़त्म कीजिए। तो I hope आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और हो सके तो फ्रेंड और फैमिली के साथ शेयर कीजिएगा। मिलते हैं नई वीडियो के साथ। Till then take care, good bye.